हाय गाइस, कैसे आप सब? फर्स्ट पार्ट को देखकर आपको थोड़ा सा इस चैप्टर के बारे में जानकारी पता चली होगी। Why paddy can not be grown in a winter season, एक क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में आंसर अभी दीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि आप सब लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। Basic practices of crop production जो चैप्टर का 1.2 है, इसमें हम कुछ एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस की बात करेंगे। कैसे हम कल्टीवेशन करते हैं of crops involve several activities. ठीक है, यहाँ पर जो है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। तो अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए और उनसे कहिए कि ये क्लास कीजिए ताकि आपको भी जो क्लास सिक्स की अंडरस्टैंडिंग है वो मिल सके। ठीक है, तो यहाँ पर प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, सॉइल को प्रिपेयर करेंगे। तो प्रिपेयर करने के कौन कौन से तरीके हो सकते हैं, आप सोच सकते हैं प्रिपेयर करने के कौन कौन से तरीके हो सकते हैं। प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, सॉइल को प्रिपेयर करना कैसे करेंगे? प्लोइंग के द्वारा, यस, और प्लोइंग के द्वारा जी हो सकता है, बस प्लोइंग है। सबसे पहले आप क्या करते हैं, खेत में जाते हैं। अगर आपको गन्ना उगाना है तो क्या करेंगे आप, खेत में जाएंगे, फिर जो प्रोसेसेस होते हैं उनको करेंगे, उसके बाद ही गन्ना उसमें जो क्यारियों में भरना होता है वो करेंगे, उसके बाद आपका जो क्रॉप है वो उगना स्टार्ट होता है ना। तो इस प्रकार से प्रिपरेशन ऑफ सॉइल करेंगे। सोइंग, सोइंग क्या है, उसके बाद बुआई की गई ना आपने, आपने की है बुआई, उसे सोइंग कहते हैं। एडिंग मैन्योर फर्टिलाइजर्स, आप कुछ उसमें एनर्जी देंगे, एनर्जी कैसे एनर्जी देंगे ताकि वो जो है वो जल्दी ग्रो कर सके। क्या होता है ना, जैसे आप कभी गए होंगे बाज़ार में तो कभी आपने बड़ा तरबूज देखा होगा, कभी आपने छोटा भी देखा होगा। तो इस प्रकार से जो बड़ा तरबूज है ना, क्या होता है, बड़ा तरबूज उसमें इंजेक्शन से केमिकल्स भी लगाए जाते हैं, पता होगा आपको। तो जो एडिंग मैन्योर फर्टिलाइजर्स है इसमें हम पढ़ेंगे तो कैसे कौन-कौन से, अ, फर्टिलाइजर्स मैन्योर्स डाले जाते हैं और इनके बीच में अंतर क्या होता है। मैन्योर फर्टिलाइजर, ये तो आपने अच्छा सा शब्द सुना होगा ना। तो मैन्योर और फर्टिजा-, फर्टिलाइजर होते क्या हैं, इनको भी हम डीपली अध्ययन करने वाले हैं। इरिगेशन, इरिगेशन बड़ा अच्छा शब्द है, लेकिन बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंस भी रखता है। क्यों? क्योंकि इरिगेशन का मतलब होता है वाटर की सप्लाई, इरिगेशन मतलब होता है सिंचाई। तो इस प्रकार से फिर protecting from weeds, protecting from weeds. तो दोस्तों प्रोटेक्टिंग फ्रॉम वीड्स का मतलब क्या है? अरे हम कुछ जो अनवांटेड जो प्लांट्स हैं उनसे कैसे बचाएं, किन उनसे कैसे अपने प्लांट्स को हम प्रोटेक्ट करें, इसके बारे में हम बात करेंगे। फिर हार्वेस्टिंग, कटाई शुरू, फिर उनको कहाँ स्टोर करना है, हर जगह टेंशन ही टेंशन है। हमारे पास कोई चीज़ नहीं थी तब टेंशन थी, अब है तभी टेंशन है। तो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, क्या आप जानते हैं कि हमारा दोस्त कौन है? अब हमारा कोई दोस्त है, हमारे बहुत दोस्त हैं, लेकिन फार्मर का दोस्त कौन है? क्योंकि हम आज जो चैप्टर पढ़ रहे हैं ना, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये, आपके क्रॉप के, आपके फार्मर्स के रिलेट में पढ़ाया जा रहा है। यहाँ पर पहला जो चैप्टर है उसका दोस्त कौन है, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए। और ये लाइव नहीं है फिर भी ऐसा लगना चाहिए कि ये लाइव है, ठीक है। तो यहाँ पर preparation of soil, please comment box में चैट कर दीजिए दोस्त कौन है, तभी स्टार्ट करूंगा, तभी आगे चलूंगा मैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में चैट कर देना। अब हो सकता है तुम करो ना, तुम हो ना, मैं बैठ, बैठा ही रहूँगा इस प्रकार से, तो ये वीडियो बन भी नहीं पाएगी, सही तरीके से आपको पढ़ा भी नहीं पाऊँगा। तो यहाँ पर प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में एक पॉइंट है, initial point, important point that want to understand कि जो फार्मर का दोस्त होता है वो कौन होता है? वो होता है केचुआ। समझे आपको? केचुआ होता है आपका जो फार्मर का होता है दोस्त, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो सेवन एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस हैं, cultivation of crops involve seven activities undertaken by the farmers over a period to time, ठीक है। तो इस प्रकार से जो सेवन एक्टिविटीज़ हैं वो अगले पार्ट में ख़त्म करेंगे। इस पार्ट में इतना ही। और दोस्तों शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, ये तो फ्री में है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।